हेलो गाईज, तो कैसे हैं आप सब लोग, तो आपन स्टार्ट करेंगे, इंट्रेस्ट ओन कैपिटल, जैसे की गाईज अपन ने लास्ट व्यूडियो में यह बाग की थी, कि पी एंटल एक्प्रोपेशन और इस टॉपिक में हम इंट्रेस्ट ओन कैपिटल के टॉपिक को का सबस्ते हैं कॠांज होगें 노 का सबस्क्राट, टॉइस पर इंट्रेस्ट ओडें होगी तो इंट्रेस्ट चार्ज किया जाईगा यादि कि ओपनी कापिटल पर इंट्रेस्ट पर इंट्रेस्ट चार्ज किया जाएगा पर इंट्रेस्ट चार्ज किया जाएगा तो आइस को एक एक एक्जाम्पल से अपन समझते हैं जैसे कि हांस पार्टनर है सेशन लेरे हैं पर 90-20 और आइस रेट ओफ इंट्रेस्ट है हो है 12% पर एनम ठीक है जैसे कि 31st एप्रिल 19 को चो रांस की कैपिटल थी वो थी 3 लाइख है नहीं कि ओपनिंग कैपिटल ओपनिंग कैपिटल 31st ओक्टूबर 19 को रांस ने 1 लेग रुपी लाए है एडिशनल कैपिटल के रुप 31st जैनुबरी 20 को रांस ने 50,000 रुपी विद्ड्रॉपी विद्ड्रॉप करी एडिए 31st जैनुबरी 21st जैनुबरी 2020 को 50,000 रुपी विद्ड्रॉप करीए तो रांस आप तको इंट्रेस कैपिटलेट करनें तुड़ा यहां से समझीएगा है ए सब्सक्राइशन ओप इक पेवरेतर और कापिटल जयानों कि ओपनी कैपिटल है इसपर अनिट्रच पर सिंट्रेसट कातनी है 12 परेंट्रच परेंट्र यहां यह जो प्सक्राइप शिरेंट्राइगं तो इसको पूरे साल में इंटरस चार्ब होगा तो इसलिए आपको लिख दें कि जरूरत नहीं है तो डारेक्टी लिख दें कि इसको 36,000 है कैसी जनौन है 31st October 90 को किती दो रोपे लगाने इडिश्व क्यापितल वन लैक रोपी ला रही है rate of interest 12% ही रही की 1 लैक रोपन है October नहीं October कांटर नहीं होगा क्योंकि at the end of the month है तो नहीं November, December, January, February और March कितने मन्त का इस पर interest calculate होगा 5 month का ठीक कैस 12 से 12 कैस 2 0 से 2 0 तो भाईस योगा 5000 उसके बाद गाईस इन्होंने विड्रॉण की है 31st January 20 को किते गाईस 50,000 rate of interest 12% और कितने मन्त का interest इस पर charge होगा January में निकाला है तो January calculate में ही होगा Feb और March calculate होगा यहीं 2 month 12 से 12 के गाईस 2 0 से 2 0 5 2 सा 10 यानि की 1,000 तो वाइस अपन नहीं बोला था कि opening capital पर interest एड होगी additional capital पर interest एड होगी तो 36,000 और 5,000 होगा है 41,000 1,000 आपन लेस करेंगी तो 40,000 interest यह हमारी calculate होगी यह interest on capital यह वाइस 40,000 यानि के आपने only capital पर interest लगाई additional capital पर interest लगाई आपको जैसे भी अच्छा लगाई आप interest calculate कर सकते हैं यह दूसरा method देखें 1st April 19 को यानि के कितनी capital थी? 3,000,000 ठीके लाइस इंड यह जो 3,000,000 capital है यह कब तक रही है? October तक यानि की April, May, June, July अगर September और October यानि की 7 month हमारे 3,000,000 rupees रहे हैं और rate of interest है 12% तो गैस 21,000 calculate होगा उसके गैस 31st October को रहा है 1,000 rupees और लहाए है अडिशन capital तो यानि की 1 November से करब बात कर रहा है की capital कि इतनी होगा ही? 4,000 यानि की 31st 1st April 19 से और गैस 31st January ताप इतने month की interest हम calculate करेंगे 4,000 पर है गैस कितने पर 4,000 है तो कितने month होगा है? November, December और January 3 month की interest हम calculate करेंगे तो गैस कितना calculate होगा? 12,000 ठीके लाइस यह अपने जो calculate करी थी 1st April to 31st October 19 ता calculate की थी यह 1st November से 31st January ता calculate की है उसके वाद आक हमने 31st January को 50,000 विट्रो कर लिए तो अब यानि की बात करें यह 1st February 20 से 31st March 20 ता हमारे पर स्क्रिप्ते रुपे रहे रहे थी capital की थीने 4,000 चले लिए तो 3,500,000 इस पर इंट्रेस के रहे होगा 2 months का यानि कि Fem और March 2 upon 12 और 12 upon 100, 12 से 12 गया guys 20 से 7000 टोटल, अब guys को अपन करेंगे 21000 और 12000, 33000 और 7000, 40000 कल्कुलेट हो गई, तो guys आप उसको किसी भी method से कर सकते हैं, यानि कि उसको इस method से भी कर सकते हैं, और इस method से भी कर सकते हैं, यानि कि अपन को guys opening capital पर interest देनी है, अब बात करते हैं guys कि अगर हमको closing capital दे रखी है और opening capital नहीं दे रखी है, उस capital दे रखी closing और opening हमारे पास है नहीं, तो आपको opening capital find out कर नहीं पड़ेगी, क्योंकि closing capital पर interest charge नहीं होगा, ठीक है न guys, तो opening capital पर interest calculate करेंगे, तो उसके लिए पहले opening capital find out की जाएगी, तो बाइस opening capital को find out करेंगे तौनों method के अंदर, एक तो अपना रहेगा fixed method और एक अपना रहेगा fluctuating, fluctuating, fluctuating और एक अपना रहेगा fixed, अब fixed method है और एक आपना पस fluctuating method, कौनों ही अपने पढ़े हैं कि अपने जो पाटन से capital account है, वो दो टाइक से maintain करते थी, एक तो fixed method और एक fluctuating से, guys, fixed method कि अगर आपन बात कर रहे हैं, तो हमें बता है कि capital account के अंदर तीन items जाते हैं, जैनि कि अगर हमने कोई भी capital लगाई है, यानि कि starting में opening हो गई, उसके अगर हमने during पे गिर अगर कोई capital लगाई है, तो additional capital हो गई, अगर हमने during पे गिर कोई capital partnership form से निकाल जो तो capital withdrawn हो गया, और उसके बाद काई इसके आता है, closing capital, तो जान से समझेगा, पहले इसको पन closing capital नकाल समझाते आपको, सबसे पहले opening, opening capital, ठीके डाइस, opening capital, इसमें add कर आपनने, additional capital, ठीके डाइस, less कर दिया आपनने, capital withdrawn, ठीके डाइस, capital withdrawn, ठीके डाइस, capital withdrawn, ठीके डाइस, capital withdrawn, ठीके डाइस, कॉन सी capital नकल के आईगी, closing capital नकल के हमारे पस आईगी, यानि कि opening capital जो अपने starting में, जब partnership firm start हो गया, यार का first day, उस दिन opening capital, add कि, और उसमें additional capital जो डिवरिंग में पहले है, ठीके डाइस, और less करेंगे capital withdrawn, तो हमारे पास नकल के क्या है है, closing capital, ठीके डाइस, अब अपन को question में, यानि की opening capital given नहीं है, और closing capital दे रखिए, तो easy form में हम लोग opening capital निकाल लेगे, तो वाइस इसको ध्यान समझेगा, जैसे कि closing capital के बादे हमारे पास हमने लिख दिए, आपन में क्या जाता है, additional capital को add हिया था, आपन less करेंगे, additional capital ठीके है, जैसे कि क्या जाता है, जैसे कि अपने less की थी capital withdrawn, इसको अपने add करेंगे, capital, withdrawn को, तो हमारे पास क्या जाएगी, opening capital आजाएगी, जैने कि opening capital, इन इक closing capital में add करेंगे, less करेंगे, additional capital, add करेंगी capital, with drawn, तो हमारे पास क्या जाता है, opening capital, जैसे क्या क्या जाता है, opening capital करेंगे, जैसे कि क्लोजीं capital आपन को given है, जैसे कि less कराने के addition capital और एड कराएं कि capital विट्रॉंट तो हमारी गाइस कहते हैं कि opening capital तो गाइस यह कौन से में समझाया गया है fixed method के अंदर अगरे बात करते हैं fluctuating fluctuating में क्या होता है गाइस कि capital विट्रॉंग additional capital और drawing profits सब किसमें जाते हैं गाइस capital एकाउंट के अंदर तो fluctuating के अंदर अपन किस तरह किसे calculate करेंगे है रधान समझेगा सबसे पहले closing capital ठीके गाइस closing capital में अपन लोग add करेंगे capital withdrawn capital add करेंगी less करेंगी गाइस में additional capital ठीके गाइस इसमें गाइस add करेंगी drawing क्योंकि drawing भी इसी capital account में जाती है ठीके गाइस less करेंगी share of profit क्योंकि अपन profit add करते हैं तो share of profit अपन लेस करेंगी एड करेंगी capital capital return less करेंगे additional capital add करेंगे drawing less करेंगी share of profit तो हमारी यहांप निकलके आएगी opening capital यह है गाइस कौनसे method से fluctuating method से यहांपर कैस हमने drawing add करेंगी capital account जब हम fluctuating method सरी बनाते हैं तो हमारी drawing भी capital account के अबर जाती है ठीक है और share of profit profit जो है वो हमें यहांपर less करा ना पड़ेगा क्योंकि profit भी हमारा पर जाता है capital account के अंदर यह काम हमने fix दूने नहीं करा था क्योंकि हमने fix दूने capital account के दर से तीन चीच जाती है कोई भी capital जो उन्होंने starting में इंट्रोट्यूस कराईगी है एडिशन capital जाती है और capital withdraw जाता है ठीक है ना गए तो यह फ्लेक्ट्वेटिंस है closing capital के अंतरा अपर लोग capital एड़ करेंगे less करेंगे additional capital एड़ करेंगे drawing less करेंगे share of profit तो opening capital आ जाएगी तो अपन लोग पढ़ते हैं कि टी एंटल से जो net profit आता है तो अपन opening capital एड़ करते हैं और अगर loss आता है तो उसे क्या करते हैं less करते हैं drawing है less करते है additional capital अगर अपने लगाई है तो अपन से end करते हैं तो हमारी closing capital आती है opening capital के अंदर तो आपको समझने आए अच्छे से black trading में अपन किस तरह की से calculate करेंगे और फिक्स में अपन कैसी calculate करेंगे अगर question में closing capital दे रखिया है opening नहीं दे रखिया तो आप guys क्योंकि इसलिए calculate करनी है अपन opening क्योंकि interest कभी भी closing capital के charge नहीं होगा ठीक है guys अब guys चलते हैं आगे अब guys interest on capital के अपन को provisions पढ़ने हैं guys क्या पढ़ने guys provisions interest on capital के अपन पढ़ने के provisions तो आपको ध्यान से समझेगा इसमें अपनको 5 points पढ़ने हैं और वो कौन-कौन से हो भी अपन समझाए अपन को पता है कि अगर partnership deed में interest on capital के बारे में कुछ भी provision नहीं था तो अपन को पता है कि silent features में हम interest on capital पर यहीं की capital पर interest नहीं देते अगर partnership deed silent है point number first complete अगर partnership deed में interest on capital के बारे में वो यहीं information नहीं है पार्टनर्स की capital पर interest हमें allowed करना है यहीं देना है तो उसमें guys हमको 3 points पार्टने है करते हैं interest on capital के बारे में दिया हुआ है लेकिन हमारे पास profit insufficient है guys क्या है insufficient suppose that जैसे interest है calculate हुई है partners की 60,000 और हमारे पास guys profit है 40,000 तो guys हम 60,000 को दे नहीं सकते क्योंकि profit है हमने पास 40,000 है तो guys हम क्या करते हैं कि partners की capital पे पहले interest calculate करते हैं और जो interest आती है उसका ratio निकालते है ratio आई गाइस बाद समझे है partners की capital पे पहले पाने interest calculate की interest का ratio निकाल लिया उस ratio में जो हमारे पास profit था insufficient उसको distribute कर देते हैं यानि क्यों उतनी ही interest उनको मिल पाएगी दुवारा से guys यानि की सबसे पहले हमारे पास profit है insufficient लेकि partnership leader में है profit यानकी interest on capital आ रहा है देना है और profit हमारे पास insufficient है तो guys हम क्या करते है partners की capital पे पहले interest calculate करते हैं उस interest का ratio रिकालते हैं और जो profit है उस ratio में distribute कर दिया जाता है और जितना जितना आता है वो उनकी interest on capital होती है guys तीन point complete होगा guys fourth point यानकी guys partnership deed में interest on capital के बारे में रखा है और हमारे पास profit sufficient है तो उनकी जितनी इंट्रेस्ट बनेगी उसे हम allowed करेंगे यह तरह इंट्रेस्ट देरेंगे ठीक है guys fourth point आप guys fifth point पास करते हैं कि अगर profit हमारे पास से insufficient partnership video में लिखी हुई है कि हमें interest on capital P&D से charge करनी है यह partnership video में है कि profit तो है insufficient limit लिखा हुआ है कि हमें कहां से charge करनी है profit से charge करनी है तो हम पूरी की पूरी interest देंगे partners को guys fifth point दोबारा समझते हैं कि partnership DVD के अंदर यह बात दिखी हुई है कि profit से charge होगी interest किससे guys profit से तो हमारे पास profit insufficient है तब भी हम पूरी की पूरी interest partners को देंगे उनकी capital का ठीक है इसे five point थे दोबारा इक पर रिरीजन कर लेते हैं पहला point यह था कि partnership deed अगर silent है तो कोई भी interest नहीं देंगे point first point second partnership deed में दे रखा है interest देंगे लेकिन वह को loss है तो हम interest नहीं देंगे तीसरा point है guys कि partnership deed में interest के बारे में पहला एक interest देना है लेकिन हमारे पास profit insufficient है तो हम guys क्या करेंगे partners की capital पर पर इंट्रेस्ट करेंगे उस interest का ratio निका देंगे और उसको देंगे interest 5th point है कि guys अगर बानके चलते के partnership deed में लिखा हुआ है कि interest को profit से charge करना है तो हम पूरी interest partners को देंगे profit हमारे पास insufficient है तब भी ठीक है guys अगर insufficient है profit तब भी interest पूरी charge करेंगे तो ठीक है guys देंगे 5 point अपने समझ लिया था यानि कि opening capital अगर नहीं देर किया तो गाइस अगरेंगे तो एक्जांपल के साथ मिलिंके यानि कि अग्जांपल करेंगे जो कि अब देक पा मैं जोंके फीनतर आप्रोपीशंच के बारे में के एक्जांपल है यारदी प्यांगे उसका ठीक है ना गाइस उसका कोईश्यन ठीक है ना गाइस आप तब तक जो भी हमने पहले वीडियो आपको दे दी हो उनका और इबीस न करते हैं अगर आपको कुछ भी समझते नहीं आ रहा है तो हमारे कमेंट बॉक्स में लिखते हैं इस से हम आपके लिए क्या कर सका होना है and thank you